बेटा, लास्ट वीडियो में आपने पढ़ा था demotion की direction की बारे में, जिसमें मैंने आपको distance और displacement clear किया था अब मैं आपको clear करूँगा, बेटा, motion, uniform motion, की uniform motion जो है, वो होता क्या है, यदि हम uniform motion की बात करते है uniform motion का मतलब होता है, As body has a uniform motion यह एक body है, यानि एक कोई object है, जो uniform motion करता है, यह uniform motion मतलब same, एक जैसा, it is travel equal distance, यह equal distance travel करता है, in equal intervals, equal intervals में equal ही काम वो करता है, for example, मैंने बोला, कि एक बच्ची, एक किलो मीटर में, एक किलो मीटर छे मिनिट में भागती है, तो मैंने बोला, दो किलो मीटर वो बारा मिनिट मे ही भागेगी, 3 किलो मीटर वो 18 मिनिट में ही भागेगी, यानि उसकी speed हमेशा same रहेगी, तो यदि मैं ऐसा बोलता हूँ, तो मैं इसको uniform speed बोलूँगा, यदि uniform speed की बास समझ में आती है, तो इसी के उपर एक example भी है, यदि आप से बोला जाए, एक car है, एक car, एक car, run करती ह है, with a fixed speed, इसका बलाव है fixed, with a fixed speed of 20 किलो मेटर पर आर, वो 20 किलो मेटर पर आर के हिसाब से चलती है, then after, first hour, second hour, third hour and fourth hour, के बाद जो उसका distance है, वो कितना हो गया, यदि बोलने तो इसका distance किता है 20, इसका distance किता है 40, 60 और 80, यानि कि उसको पहुचने के बाद उसका distance किता होता है, 20, 40, 60, 80, तो यह 20, 40, 60, 80 कैसे निकलेगा, मैंने बताया अभी आपको कि distance कितना है, distance हमें पता नहीं कितना है, time कितना है मेरे पास, आप बोलोगे कि time है 1, 2, 3, 4, okay, तो उसकी speed किती है, वो बोलता है 20 किलो मेटर पर आर, यानि उसकी speed किती है 20 किलो मेटर, so distance is equal to क्या हु 20, तो 1 into 20, total distance किता हो गया 20, यदि मैं बात करूँ, कि distance कितना कवर करता है 2, 2 किलो मेटर का time लेता है, 2 गंटे का, speed किती है 20, तो total distance किता हो गया 40, यदि वो 3 गंटे का time ले, तो 3 into 20 किता हो 60, तो यानि कि उसका total distance किता है 20, 40, 60, 80, तो इसको आप किस तरीके से बनाएंगे, देखिए, मैंने आपन नीचे example लेख time और distance, uniform motion हमेशा, हमेशा horizon से पास होता हो जाएगा, और बिलकुल सीधा जाएगा, ये देखिए, बिलकुल सीधा जाता है, तो इसको हम uniform speed graph बोलते हैं, uniform speed graph को point लेख प्लोट करें, तो देखिए, 1 पे कितना है 20, 1 पे 20, 2 पे कितना है, 2 पे 40 है, 3 पे कितना है, 3 पे 60 है, और 4 पे कितना है, 4 पे 80 है, तो इसके थ्रू हमने पढ़ा कि किस तरीके से, इसके थ्रू हमने पढ़ा कि किस तरीके से graph को हमने show करके दिखाया, बात आती है कि uniform speed कब कब होती है, uniform speed होती है, the movement of earth around an axis, धरती सूरज की सारो और घूनती है, और अपनी movement के लिए हमेशा अपने axis पे घूमती रहती है, तो इसको uniform speed बोलते है, इसी से day और night होती है, आपको थोड़ा सा SST में पता हो, तो SST में आपने पढ़ा होगा rotation और revolution, revolution कब होती है, जब वो sun के 4 और चक्कल लगाती है, यानि 365 वन अपन 4 days, और rotation कितने days में होती ह rotation 24 hours में, यानि कि एक दिन में पूरी हो जाती है, तब बिटा next video में, इस video में तो मैंने आपको non uniform speed के बारे में बताया था, non uniform motion के बारे में, जो next video होगी, मैं उसको, उसमें आपको uniform motion के बारे में पढ़ाऊंगा,